हेलो गाइस, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज की न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही साथ अगर आपने मुझे instagram पर फॉलो नहीं किया तो उसकी भी लिंक मैंने DESCRIPTION बॉक्स में दे दी है, आप instagram पर भी फॉलो कर सकते हो और जो भी आपकी क्वेरीज हैं वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सब चलिए गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आज हम बात करने वाले हैं upsssc pet की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है। आप यहां पर देख सकते हैं upsssc pet समूह गा की संपूर्ण Guide है ये, जिसमें आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग हर एक चीज़ मिल जाएगी और 2200 से ज़्यादा यहाँ पर बहुविकल्पीय जो है महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। दो सॉल्व पेपर जो कि आपकी 24 अगस्त 2021 को जो पेपर हुआ था उसके पहले और द्वितीय पाली में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल जो है ये आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है इसको डिजाइन किया गया है। ये बुक आपको मार्केट में भी मिल जाएगी, बुक स्टोर पर भी मिल जाएगी। नीचे मैंने लिंक दे दिया है, वहां से भी आप इसको जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहां देख सकते हैं प्रैक्टिस सेट भी बेहतरीन तरीके का है और जो दोनों प्रैक्टिस सेट हैं इसका जो है आपको एक्सप्लेनेशन भी सही से मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पर स्क्रीन पर जो है दो बुक और दिख रही हैं, इन दोनों बुक को आप जो है मार्केट भी आप परचेज कर सकते हैं। ये भी जो है चक्षु पब्लिकेशन की है, बेस्ट बुक है, तो आप जाकर इनको ले लीजिए। सबसे पहली जो अपडेट है वो सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी से है और सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी ने जो है अपनी परीक्षा कार्यक्रम को कल जो है घोषित कर दिया है और एक नोटिस जारी कर दिया है, एक सूचना जो है उन्होंने जारी कर दिया है। ये जो सूचना है वो BBA, BCA, LLB, MA, MSc, MCom, MSc AG, BSc AG सम सेमेस्टर एवं बीपीएड द्वितीय वर्ष तथा एमएड प्रथम वर्ष की परीक्षा माननीय कुलपति जी के आदेशानुसार 20 जुलाई 2022 तथा b.ed प्रथम एवं द्वितीय, तो b.ed वाले जो भी छात्र हैं सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी के, उनके लिए अच्छी अपडेट है कि b.ed प्रथम एवं द्वितीय वर्ष की प्रायोगिक परीक्षा यानी जो प्रैक्टिकल है वो आपका 20 जुलाई 2022 और सैद्धांतिक परीक्षा जो आपका है वो आपका 5 अगस्त से शुरू होगा। तो एक बड़ी अपडेट है, जल्दी इसका कार्यक्रम भी इनकी ऑफिशियल साइट पर घोषित कर दिया जाएगा। जैसे ही इसका कार्यक्रम आएगा आपको चैनल के माध्यम से सूचित किया जाएगा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब किए रहें। बाकी जो भी यूनिवर्सिटी के छात्र हैं आप लोग अपनी बारी का इंतजार करिए, जैसे ही आपकी यूनिवर्सिटी से कोई भी नोटिस जारी होगी इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को सूचित कर दिया जाएगा। तो सभी यूनिवर्सिटी के छात्र इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर किए रहें। चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। जो अगली अपडेट है वो है शिक्षक पद की भर्ती के लिए, यानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती की जो इंतजार है वो छात्र पिछले कई सालों से कर रहे हैं, लेकिन प्राथमिक शिक्षक भर्ती के नाम पर कुछ नहीं हो रहा है, सिर्फ इतना हो रहा है देखा जाएगा, अनुपात समानुपात देखा जाएगा, जरूरत पड़ने पर भर्ती की जाएगी। और ऐसे जो शब्द हैं वो कहीं ना कहीं b.ed और डीएलएड छात्रों को काफी ज्यादा परेशान कर रहे हैं। ठीक है, अभी शिक्षा मंत्री यानी संदीप सिंह जी का बयान दो दिन पहले आया है और उसको लेकर के जो छात्र हैं वो काफी ज्यादा आहत हैं और काफी ज्यादा परेशान हैं। हालांकि मैं अपडेट बता दूं आपको, यहाँ पर लिखा है कि बेसिक शिक्षा परिषद के विद्यालयों में नई भर्ती आने की प्रतीक्षा कर रहे प्रशिक्षित प्रतियोगी बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह के बयान से नाराज और निराश हैं। मंत्री ने योगी टू सरकार में विभाग की 100 दिन की कार्य रिपोर्ट की जानकारी देने के दौरान मीडिया से कहा कि छात्र शिक्षक अनुपात के आधार पर पद का आकलन कराया जा रहा है। रिपोर्ट आने पर यदि भर्ती की आवश्यकता होगी तो मुख्यमंत्री की अनुमति से नई भर्ती के लिए प्रचार किया जाएगा। उधर पद आकलन की प्रक्रिया है कि पूरी ही नहीं हो रही। शिक्षक पद का आकलन करने का कार्य योगी आदित्यनाथ की पहली सरकार में विधानसभा चुनाव से पहले से ही किया जा रहा है। ये बात बिल्कुल सही है, आप लोगों ने भी देखा होगा कि एक कमेटी बनी थी जिसमें ये देखा गया था कितने छात्र हैं, कितने वहाँ पर शिक्षक हैं। आप लोग एक कमेटी भी देखी, लेकिन आज तक उस कमेटी की रिपोर्ट में क्या हुआ, शिक्षक छात्र अनुपात जो है डगमगा ही नहीं रहा है। हर एक चीज जो है यहाँ पर छात्रों को परेशान कर रहा है। इसके लिए तीन सदस्यीय जो समिति बनाई गई थी उसके अध्यक्ष राजस्व परिषद के चेयरमैन मुकुल सिंघल तीस अप्रैल को सेवानिवृत्त हो गए, लेकिन रिपोर्ट का अब तक पता नहीं चला। उसके बाद विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया संपन्न हुई और फिर आई योगी सरकार के सौ दिन का समय पूरा हो गया, लेकिन समिति की रिपोर्ट सौ दिन की उपलब्धियों में भी सामने नहीं आई। शिक्षक भर्ती अभियान से जुड़े पंकज मिश्रा का कहना है कि पद का आकलन कराने के नाम पर सरकार भर्ती को टालना चाह रही है। सरकार इक्यावन हजार एक सौ बारह पद रिक्त होने का हलफनामा सुप्रीम कोर्ट में दे चुकी है। सोलह हजार दो सौ पदों पर भर्ती की घोषणा की गई थी। हालांकि यहां पर आप देख सकते हैं जो भी छात्र बीएड और डीएलएड किए बैठे हैं, प्राथमिक शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, वो सभी लोग अभी बहुत ज़्यादा निराश हैं, बहुत ज़्यादा नाराज हैं, क्योंकि जिस जगह पर जो है भर्ती आनी चाहिए थी और भर्ती कम से कम एक आकर पूरी भी हो जानी चाहिए थी, तब तक अभी जो है यहाँ पर बयानबाजी हो रही है। जो कमेटी बनाई गई शिक्षक छात्र अनुपात को देखने के लिए, उस कमेटी का कोई अता पता नहीं है। उसके जो मुख्य थे, ठीक है, मुकुल सिंघल जी, वो रिटायर भी हो चुके हैं। सरकार आ गई दोबारा, सौ दिन कार्यभार इनका पूरा हो गया, लेकिन अभी तक उसकी रिपोर्ट का कोई भी अता पता नहीं है। कहीं ना कहीं जो छात्र हैं वो काफ़ी ज़्यादा निराश हैं इस चीज़ को लेकर के, क्योंकि सभी छात्र जो हैं अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे थे और उनको भी एक भर्ती की जरूरत थी। तो फिलहाल आज के लिए ये अपडेट थी। अगली अपडेट है ssc mts की। तो एसएससी ने रद्द किए कम आयु वाले अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र। मल्टीटास्किंग स्टाफ और हवलदार पद पर भर्ती के लिए कम आयु के करीब एक हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन कर दिया था। इससे प्रवेश पत्र जारी करते समय यह गड़बड़ी पकड़ी गई। ऐसे में कर्मचारी चयन आयोग से ऐसे अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र रद्द कर दिए गए हैं। एमटीएस 2021 की भर्ती परीक्षा 5 जुलाई से शुरू हो रही है, जो तीन पालियों में 26 जुलाई तक चलेगी। यूपी और बिहार के 17 जिलों में नवासी केंद्रों सहित देश भर में यह परीक्षा चल रही है। परीक्षा शुरू होने के बाद एसएससी के अफसरों ने पाया कि कम आयु के अभ्यर्थियों ने भी आवेदन किए हैं। इस भर्ती में आयु सीमा क्रमशः अट्ठारह से तेईस और अट्ठारह से पच्चीस वर्ष है। एसएससी मध्य क्षेत्र प्रयागराज के क्षेत्रीय निदेशक राहुल सचान ने बताया कि आवेदन के समय वेबसाइट में कुछ गड़बड़ी से कम आयु के अभ्यर्थियों के फॉर्म भी सबमिट हो गए थे। तो कुल मिलाकर आप यहां पर देख सकते हैं कि जिन छात्रों ने ssc mts के फॉर्म डाले थे और उनकी एज कम थी, उन लोगों के जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिए गए हैं। ठीक है, और भी यहाँ पर नीचे बताया गया कुछ अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल भी हो गए हैं, लेकिन गड़बड़ी पकड़े जाने पर उनका अभ्यर्थन रद्द कर दिया गया है। जिनका प्रवेश पत्र जारी हो गया था उन्हें परीक्षा केंद्र से लौटाया जा रहा है। मध्य क्षेत्र में ऐसे करीब छह सौ अभ्यर्थी थे जिन्हें प्रवेश पत्र रद्द होने की सूचना दी गई है। तो कुल मिलाकर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जिन छात्रों की एज कम थी, फॉर्म डाल दिया था, तो उन लोगों का प्रवेश पत्र नहीं आ रहा है। जिन लोगों का प्रवेश पत्र आ गया, परीक्षा भी दे दिए हैं, तो उनका अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा। तो ये चीजें आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगली जो अपडेट है वो यूपी ट्रिपल एस सी से निकल कर आई है, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी काफ़ी सुस्त जो है संस्था है, काफ़ी सुस्त आयोग है। ये भर्ती निकालती है तो बहुत दिनों बाद पेपर होता है, उसके बहुत दिनों बाद रिजल्ट आता है। लोग यहाँ पर भूल जाते हैं इस भर्तियों को लेकर के, ठीक है। उसको लेकर के कल जो छात्रों ने धरना प्रदर्शन किया। लखनऊ से अपडेट है कि लोअर पीसीएस दो उन्नीस के अभ्यर्थियों ने सोमवार को पिकअप भवन स्थित अधीनस्थ सेवा चयन आयोग कार्यालय के बाहर धरना प्रदर्शन दिया। प्रदर्शनकारियों का नेतृत्व कर रहे ज्ञानेंद्र शुक्ला ने कहा कि लंबे समय से अभ्यर्थी अपने परिणाम का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन आयोग ध्यान नहीं दे रहा है। पूर्व में हुए प्रदर्शन में आश्वासन मिला था कि परिणाम जल्द जारी किया जाएगा, लेकिन अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इस दौरान अभ्यर्थियों की आयोग के सचिव अवनीश सक्सेना से वार्ता हुई, इसमें परिणाम जल्द जारी किए जाने का आश्वासन मिला है। इसके बाद अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन स्थगित कर दिया। तो आप देख सकते हैं लोअर पीसीएल जो 2019 हुआ था, हालांकि 2022 चल रहा है और इसका अभी तक कोई रिजल्ट का आता पता नहीं है। जब भी प्रदर्शन होता है तो छात्रों को आश्वासन मिलता है और मजबूरी में छात्रों को अपना प्रदर्शन जो है वो स्थगित करना पड़ता है। वहीं पर यूपी ट्रिपल एस सी से एक और अपडेट कल आई थी, कल एक नोटिस जारी हुई थी। अगर आपको पता हो तो सम्मिलित प्रवर अवर वर्ग पूर्त निरीक्षक मुख्य परीक्षा के अंतर्गत जो अवर वर्ग सहायक, प्रवर वर्ग सहायक व पूर्त निरीक्षक के जो छिहत्तर पद थे, उसकी जो मुख्य परीक्षा है वो 10 बजे से 12 बजे के बीच में होगी और इसका जो एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया गया है। तो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना है यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से। अगली जो अपडेट है वो टीजीटी पीजीटी को लेकर के है। नियुक्ति के लिए धर, दिया धरना। टीजीटी पीजीटी 2016 और 2021 के तहत रिक्त पदों पर मांगी नियुक्ति। प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक और पोस्ट ग्रेजुएट शिक्षक 2016 और 21 की वेटिंग लिस्ट में शामिल अभ्यर्थियों ने अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में नियुक्ति के लिए सोमवार को माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में धरना प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों ने रिक्त पदों पर अवशेष पैनल में चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति प्रदर्शन करने की मांग की है। उनका कहना है कि बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों ने चयन के बाद ज्वाइन नहीं किया। वहीं बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका चयन टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए हो गया। ऐसे में बड़ी संख्या में पुरानी भर्तियों के पद रिक्त पड़े हैं और इन पदों पर वेटिंग लिस्ट वालों को नियुक्ति मिलनी चाहिए। अभ्यर्थियों का कहना है कि इस बारे में उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक और शिक्षा मंत्री गुला देवी से मुलाकात की गई थी। उन्होंने कहा कि नियुक्ति चयन बोर्ड की ओर से दी जाएगी, लेकिन बोर्ड से अब तक उन्हें कोई राहत नहीं मिली है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि छात्रों ने यह कहा है कि जैसे बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिन्होंने टीजीटी पीजीटी दोनों में पास हो गए, तो उन्हें ज्वाइन तो एक में ही करना, तो बाकी जो एक पद बचे हैं वो वेटिंग लिस्ट वाले छात्रों को दे दिया जाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। इसी को लेकर के छात्र जो है प्रदर्शन यहाँ पर कर रहे हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतनी सारी अपडेट थी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को आप लाइक जरूर करें और अगर आप चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी ऑथेंटिक और रियल अपडेट मिलती रहती है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।